ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आगे। देश के कई राज्यों के साथ बिहार बाढ़ की चपेट में है। लोग बेहाल हैं और नीतीश सरकार के दावे खोखले साबित हो रहे हैं। इसी मुद्दे पर पूर्व सांसद और राष्ट्रीय समता पार्टी सेक्युलर के राष्ट्रीय अध्यक्ष अरुण कुमार से बात की हमारे सहयोगी शंकर सुमन।
बिहार सहित देश के कई राज्य बाढ़ की चपेट में है। बिहार में दर्जन भर से भी ज़्यादा ज़िले इससे ज़्यादा प्रभावित नज़र आ रहे हैं। प्रशासन अपनी तरफ से दावे कर रहा है कि यहाँ पे तैनाती है, बहुत ज़्यादा व्यवस्थाएं की गई हैं, लेकिन हकीकत में लोग काफ़ी ज़्यादा त्रस्त नज़र आ रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए पूर्व सांसद अरुण कुमार जी हैं। सर, क्या लग रहा है कि सरकार अपनी तरफ से दावे कर रही है कि यहाँ पे व्यवस्था पूरी तरह से है, चाक चौबंद है, लेकिन लोग काफ़ी ज़्यादा त्रस्त नज़र आ रहे हैं?
देखिए, सरकार तो कह रही है, लेकिन सरकार अभी मीटिंग बुला रही है जल संरक्षण पर, इन्वायरमेंट पर। बाढ़ पर तो चर्चा सरकार कर नहीं रही। सरकार के मुखिया अभी इन्वायरमेंट पर, वाटर हार्वेस्टिंग पर ऐसा नसीहत लोगों को दे रहे हैं और इसलिए बाढ़ एक नियति बन गई है। अभी उत्तर बिहार प्रतिवर्ष बाढ़ के चपेट में आता है, बारिश के पानी से और नेपाल के पानी से। कई बार हमने संसद में भी उठाया, संसद के बाहर भी उठाया कि उत्तर बिहार की जो अधिकांश नदियाँ आती हैं वो नेपाल से आती हैं। उसके कैचमेंट एरिया में उस पानी को यदि हम कंट्रोल करें और बिजली का उत्पादन का रास्ता निकालें, जो रोज़ स्पेशल स्टेटस, स्पेशल राज्य की दर्जा का नाटक होता है, वो एक ही बात के लिए, जेन्युइन डिमांड के लिए हो कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार मिलकर के इस समस्या का नेपाल के साथ बात करे और नेपाल के कैचमेंट एरिया में हाइड्रो प्रोजेक्ट डाले बड़े पैमाने पर। ये सत्तर वर्षों से त्रासदी है आज़ादी के बाद, पहले भी रहा है, लेकिन हम जिस तरीके से उसको छूते रहे हैं, यानी रिपेयरिंग करते रहे हैं, लोगों को भरमाते रहे हैं, इतना बोल्डर डाले, इतना बांध बनाए, जब जब बांध बनाती है और नीतीश कुमार की सरकार तो बांध की चर्चा जब भी करती है, वो सब जिस बांध को बांधती है वो बांध टूटता ही है। बाढ़ के नाम पर लूट का एक अच्छा है, लुटेरे जितने हैं सब वो आनंदित होते हैं।
क्या लग रहा है सर, ये दशकों की समस्या है। कोई हर साल जब ये मानसून का मौसम आता है, बारिश का मौसम आता है, उसके बाद ये परेशानी से लोगों को दो चार होना पड़ता है। लेकिन सरकार बदलती है, लेकिन लोगों की जो वहाँ दशा और दिशा है वो नहीं बदल पाती है। तो क्या इच्छा शक्ति की कमी है, या जो आपने पहले बताया कि ये सिर्फ कागज़ पे कार्रवाई हो जाती है लेकिन हकीकत में कुछ नहीं होता।
नहीं, करने की मनोवृत्ति नहीं है। ये मसला सॉल्व हो जाएगा तो कमाई का एक धंधा समाप्त हो जाएगा। ये बड़ा इशू है जिसमें केंद्र सरकार, राज्य सरकार मिलकर के मैं समझता हूँ कि अस्सी पचासी हजार मेगावाट की कैपेसिटी है। किस्मत बदल बदल जाए, ये पूरे देश को बिजली देने लगे। हाइड्रो पावर का इतना बड़ा सोर्स वेस्टेज हो रहा है और वो तबाही मचा रहा है, एक बड़ी आबादी तबाह होता है। इनसे तो जो ब्रिटिश पीरियड का कैनाल सिस्टम है, वो कैनाल सिस्टम ठीक नहीं हो सका। पूरा हाजीपुर तक, नेपाल के बॉर्डर से लेके हाजीपुर तक गंडक का सारा ध्वस्त हो।
TV24 से बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे अरुण कुमार, जिनका मानना है कि अगर सरकार के अंदर इच्छा शक्ति हो तो बाढ़ रूपी अभिशाप को वरदान में तब्दील किया जा सकता है। कैमरा पर्सन सम्राट के साथ Shankar Suman, TV twenty four, Delhi.